दोस्तों वो नई एक्ष्टर इंडिया में लॉंच हो चुकी है और इस गाड़ी की जो प्री बुकिंग है वो अनलिमिटेड मतलब कही जा सकती है कि इतनी ज़्यादा इस गाड़ी की बुकिंग आखित क्यों हुई क्योंकि ये गाड़ी बहुत लोग कहरें कि अफॉरडिबल है और बहुत लोगों ने कुश्चन और कमेंट भी किया कि सर मुझे इसमें बेस वेरियंट का जो प्राइस बता दीजे और क्या कुछ उसमें मिलने वाला है तो आज आप इस वीडियो में कवर करने वाले है बेस व उसका प्राइस पॉइंट रहने वाला है एक्सोरूम वहीं पर अगर देखा जाए कि बेस वेरियंट में एक और वेरियंट जिसका नाम है एक्स्टर ई एक्स ऑप्शनल वेरियंट वो 6,25,000 रुपए का एक्सोरूम देखने को मिल जाएगा तो डिफरेंट है और बहुत ल आप बेस वेरियंट लेते हैं तो इसमें क्या कुछ मिलता है यह भी बहुत बड़ा कोश्टन है तो प्रोजेक्टर हेडलम जैसी चीजे जो नहीं मिलेंगी एड़ उन नहीं होंगी बहुत सारी चीजे है जो कॉस्ट करेंग करेंगी जिसके लाइव वील आपको देखने को नहीं मिलेंगे सन रूफ भी देखने को नहीं मिलेंगा बेस वेरियंट में और उसके साथ ड्रेस कैम जैसे चीजे भी नहीं देखने को मिल सकती है तो इसकी असलियत सामने आ ही जाएगी जैसे हुन्डा ही वरना किया थी तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जुरू बतना कि क्या यह 5 स्टार की सेविटी रेटिंग्स ले आएगी और क्या अफ़र्डिबल गाड़ी हो सकती है कमेंट सेक्से में जुरू बतना ऐसे और भी आटोमेटिक कंटेंग के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्स्क्राब करना तब तक के लिए जाएं जैबारा